हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel vet pet and cattle में। यदि आपने अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि मेरी भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहले मिले। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छा भी लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे पशु में दिए जाने वाले Glucaboost के बारे में, जो आपको ये टेबल पर दिखाई दे रहा है Glucaboost. ये एक लीटर में है और ये 600 सौ एम एल में है Glucaboost, जो एक नेचुरल कंपनी का आता है। अब ये Glucaboost की कितनी मात्रा आप अपने पशुओं को दें, बड़े पशुओं को कितनी मात्रा देनी चाहिए, छोटे पशुओं को इसकी कितनी मात्रा देनी चाहिए, वो पूरी डिटेल में छोटे पशु हैं उनको कितनी मात्रा और कौन से रोगों में दें, किन किन रोगों में इस Glucaboost का उपयोग में लिया जाता है, उसकी पूरी डिटेल में मैं आज को आपको बताऊंगा। दोस्तों, जब आपका पशु ब्याता है तो पशु ब्याने में जो जितनी एनर्जी लगाता है उसमें बहुत सी उसकी एनर्जी वेस्ट होती है जब पशु ब्याने के बाद में, तो उसमें क्या हो जाता है क्योंकि उसकी एनर्जी डाउन हो जाती है। उस एनर्जी को लेवल में लाने के लिए हम उस पशु को Glucaboost देते हैं। कई बार पशु ब्याने के बाद में बहुत एनर्जी लगाने के बाद में उस पशु की जेर भी आराम से नहीं गिर पाता है, यानी जेर लंबे समय तक गिरता है, तब भी हम Glucaboost का यूज़ में ले सकते हैं। और यदि आपका पशु बैठ जाए या मिल्क फीवर में भी आ जाए तो उस यूज़ में भी हम Glucaboost का यूज़ में ले सकते हैं। यानी Glucaboost का उपयोग हम किसी भी प्रकार की बीमारियों में आप अपने पशु को दे सकते हैं। यदि आपका पशु लंबे समय से बीमार है, सपोज करो आपका पशु लंबे समय से बीमार चल रहा है, यानी उसको या फीवर है या कोई ऐसी क्रोनिक स्टेज में आ गया है जिस वो लंबी बीमारी के अंदर चला गया है, तो उसमें क्या होता है कि आपके पशु को जो लगातार एंटीबायोटिक दी जाती है बॉडी के अंदर, तो उसके जो ब्लड के अंदर है पशु के, उसका ग्लूकोज का लेवल क्या है कि वो बहुत कम हो जाता है। ग्लूकोज का लेवल कम होने के कारण पशु की एनर्जी एकदम डाउन हो जाती है, यानी पशु एकदम सुस्त हो जाता है और एकदम बैठा रहता है सुस्त और खाना पीना भी बिल्कुल भी नहीं कर पाता। तो उस समय हम यदि बीमारी के साथ साथ यदि हम उस Glucaboost का उपयोग में लें, इस Glucaboost का उपयोग में लें तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट हमें मिलेगा। क्योंकि ये Glucaboost क्या करती है कि पशुओं की एनर्जी को लेवल में लाती है, यानी उसको ग्लूकोज को लेवल में लाती है। और वैसे Glucaboost के बहुत से ज़्यादा और भी बहुत उपयोग है। जैसे पशु ब्याने के बाद पशु बिल्कुल भी दूध नहीं देता है, यानी ब्याने के बाद पशु बिल्कुल दूध नहीं देती है, उसकी एनर्जी एकदम लो हो जाती है, उसमें आप Glucaboost का उपयोग में ले सकते हैं। यानी ब्याने के बाद पशु बहुत कम दूध दे रहा है, यानी पहले से जो दूध बहुत ज़्यादा दूध दे रही थी अब कम दूध दे रहा है, तब हम Glucaboost का उपयोग में ले सकते हैं। यदि पशु के दूध में फैट की मात्रा कम हो, जैसे आजकल फैट की मात्रा पर ही दूध बेचा जाता है, उसमें फैट की मात्रा कम हो, तब भी हम Glucaboost का उपयोग में हम ले सकते हैं। यदि पशु के पिछले ब्यांत की अपेक्षा यदि दूध कम हो, तब भी इस Glucaboost का उपयोग में लिया जाता है। और दूध देने के कारण जो जो दूध देती हैं, बहुत सी दूध देने वाली गायें हैं, जैसे 20-25 लीटर दूध देने वाली गायें हैं, उसके दूध से क्या होता है कि उसका ग्लूकोज ब्लड से बाहर निकल आता है, तो उनको भी हम दे सकते हैं। और दूध देने के कारण उसका पशु क्या है, बहुत कमज़ोर भी हो जाता है और पशु जो देर तक हीट में आता है, यानी बहुत लंबे समय बाद में हीट में आता है, तो भी हम इसका Glucaboost का उपयोग में ले सकते हैं। यदि आपका पशु ब्याने के बाद जेर भी लंबे समय से डाल रहा है तो हम Glucaboost का यूज़ में ले सकते हैं। वैसे हम Glucaboost का उपयोग बहुत सी बीमारियों में उपयोग में ले सकते हैं, यानी कि पशु कैसी भी बीमारी हो, एक्स वाई जेड, यानी कोई भी बीमारी हो, यदि उस पशु को एनर्जी ज़रूर डाउन होगी, एनर्जी ऑटोमेटिक डाउन होगी, क्योंकि पशु को एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगेंगे, एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगने के कारण पशु का जो इम्यूनिटी पावर है वो डाउन हो जाएगा। तो इसको मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए, उसकी मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया को चालू रखने के लिए हमें Glucaboost तो देनी ही देनी पड़ेगी। जैसे ये एनर्जी बैलेंस देता है, यानी एनर्जी बूस्टर, एक तरह का ये पशु का एनर्जी बूस्टर है। वैसे मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि Glucaboost है, बहुत से ऐसे प्रोडक्ट भी आते हैं जो एनर्जी बूस्टर प्रदान करते हैं, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जो मैं ये Glucaboost बता रहा हूँ, इसके ये बहुत ही बढ़िया है, एनर्जी बूस्टर है। आप यदि अपने पशु को यदि स्वस्थ है, यदि आप उस पशु को दो तब भी आपका पशु के बीमार होने के चांस बहुत कम होंगे। मैंने कई पशुओं को, स्वस्थ पशुओं को दे के देखी है Glucaboost, जिससे पशु समय पर तो हीट में आया है, उसका ग्लूकोज का लेवल भी बहुत लेवल समान रहा है ब्लड के अंदर। और पशुओं के अंदर जो Stress, पशु जो गर्मी के अंदर बहुत ज़्यादा हाँफते हैं, उसमें आप 100% यदि Glucaboost का यूज़ में लेंगे तो आपको बेहतर से बेहतर रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि पशु जब भी Stress में आता है, जब पशु के ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल एकदम डाउन हो जाए, इस ग्लूकोज के लेवल को बराबर करने के लिए हम Glucaboost का उपयोग में करते हैं। इसके अंदर बहुत से मिनरल्स, विटामिन्स, प्रोपोग्लाइड, ग्लूकोज मिला हुआ है जो आपके पशुओं को बॉडी को मेंटेन रखता है। अब मैं Glucaboost की <clears throat> dose बता रहा हूँ मैं आपको, Glucaboost की कितनी मात्रा देनी चाहिए। आप बड़े पशुओं को Glucaboost 200 ml per day दें, एक लीटर, यानी लगातार आप अपने बड़े पशुओं को लगातार पाँच दिन दें 200 200 ml। यदि आपका पशु छोटा है, भेड़ बकरी है, तो उसे आप 50 ml पर दिन की दे सकते हैं, उन्हें भी कम से कम पाँच छः दिन लगातार दें। यह बड़े पशु में इसकी 200 ml dose है। ये इसको देने की विधि भी बहुत अच्छी है, क्योंकि इसकी नेक है वो बड़ी है। इस नेक से आप अपने पशु को आराम से पिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहेगी पिलाने में भी, और पशु भी आपका स्वस्थ रहेगा। यदि आपको मेरी वीडियो Glucaboost पर बहुत अच्छी लगी है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और जितने भी मैंने Glucaboost के बारे में, रोगों के बचाव के बारे में बताया है, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करके बताएं कि ये Glucaboost इतने रोगों में ये काम आती है। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और यदि लाइक करें। यदि आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो बनाता हूँ। मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट के बारे में वीडियो बनाऊंगा जो एक से हज़ार रोगों के उपयोग में हो, और मैं आपके रोगों के बारे में भी, पशुओं के रोग होते हैं उनके बारे में आगे बेहतर से बेहतर वीडियो बनाऊंगा। तो thanks, धन्यवाद।